नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Day Night Study के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। दोस्तों फाइनली हरिश्चंद्र महाविद्यालय ने एलएलबी का ऑफिशियल कट ऑफ हरिश्चंद्र महाविद्यालय के द्वारा जारी कर दिया है और आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि एलएलबी का मैक्सिमम और मिनिमम कितना कट ऑफ गया है और साथ ही साथ आप सबकी काउंसलिंग कब होगी, यानी कि जनरल की, ओबीसी, एससी, एसटी की कब आपकी काउंसलिंग होगी। हालांकि आपकी जो काउंसलिंग की जो डेट है वो 19 अक्टूबर से शुरू होगी। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम पूरे डिटेल में चर्चा करेंगे, एक एक बातों को आपको बताएंगे। ध्यान से वीडियो को देखिएगा और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। देखिए दोस्तों, हरिश्चंद्र महाविद्यालय ने अभी अभी इसको जारी किया है और हमारे पास इसका पूरा पीडीएफ फॉर्मेट पड़ा हुआ है, तो हम एक एक करके समझाएंगे। ध्यान दीजिएगा। एक बात और, आप कि इस वीडियो के आखिर में हम आपको बताएंगे कि कौन कौन सा आपको डॉक्यूमेंट्स, देख लीजिए यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स के बारे में लिखा है ना, तो हम आपको बताएंगे कि कौन-कौन सा आपको डॉक्यूमेंट्स लेके जाना है। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि ध्यान से अगर आप वीडियो को देखेंगे तो आपको कमेंट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपके अंदर किसी प्रकार का डाउट कन्फ्यूज़न नहीं रह पाएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, चूँकि उम्मीद करते हैं कि आप सबने अपना रिजल्ट चेकआउट कर लिया होगा। जिन्होंने भी अपना रिजल्ट नहीं चेक किया है, जल्द से जल्द आप लोग अपना रिजल्ट चेकआउट ज़रूर कर लें। यहाँ क्या लिखा है कि प्रवेश समय पूर्वाह्न, मतलब कि सुबह दस बजे साढ़े तीन बजे, यानी कि जब भी आपकी काउंसलिंग चलेगी ना, वो आपका दस से जो है साढ़े तीन के बीच आपकी काउंसलिंग की प्रक्रिया शुरू होगी। यहाँ पे क्या लिखा है कि समान श्रेणी अन्य महाविद्यालयों के छात्र छात्राओं के लिए सामान्य वर्ग, पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति एवं जनजाति के सभी पुरुष एवं महिला अभ्यर्थी। दो, दोस्तों यहाँ पे ध्यान देंगे आप तो लिखा है अन्य महाविद्यालय। अन्य महाविद्यालय का मतलब क्या है कि देखिए जो हरिश्चंद्र महाविद्यालय में जो, जो छात्र पढ़ते हैं उनको अलग से वेटेज मिलता है, और जो अल यानी कि जो अलग से आते हैं, यानी कि जो आउटर रहते हैं, आउटसाइडर रहते हैं हरिश्चंद्र महाविद्यालय के, मतलब अगर, अगर आपने ग्रेजुएशन कहीं और से किया है, अगर आप हरिश्चंद्र महाविद्यालय से एलएलबी करना चाहते हैं तो आपके लिए अलग से कट ऑफ सूची जारी होती है। ठीक, ध्यान देंगे यहाँ पे आप, जो एक सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे क्या लिखा है कि सामान्य श्रेणी अन्य महाविद्यालयों के छात्र छात्राओं के लिए, साथ ही साथ क्या लिखा है कि सामान्य वर्ग, पिछड़ा वर्ग। देखिए सामान्य वर्ग का मतलब क्या होता है, जनरल। यहाँ पे पिछड़ा वर्ग का मतलब क्या होता है, ओबीसी, और अनुसूचित जाति एवं जनजाति का मतलब क्या होता है, एससी एसटी। चलिए यहाँ पे मुख्य सूची जो मेन लिस्ट है उसमें तिहत्तर व उससे अधिक, यानी कि अगर आपका 73 प्लस मार्क्स है तो आप काउंसलिंग के लिए हरिश्चंद्र महाविद्यालय 19 अक्टूबर को सुबह 10 बजे जाएंगे। ठीक, चलिए उसके बाद जो सेकंड, जो फर्स्ट आपकी वेटिंग सूची है, प्रतिशत सूची है, वो 68 गया है, यानी कि अगर आपका 68 प्लस मार्क्स है तो आपको भी 19 अक्टूबर को हरिश्चंद्र महाविद्यालय में 10 बजे काउंसलिंग के लिए जाना है। ध्यान दीजिएगा, इसका मतलब है सूचांक का मतलब कि इतना मिनिमम, इससे अगर आपका अधिक नंबर है तो, यानी कि जो सेकंड वेटिंग लिस्ट है इसमें अगर आपका 66 यानी कि छाछठ प्लस नंबर है अगर आपका, ठीक है, अगर आपका छाछठ प्लस नंबर है तो आपको भी 19 अक्टूबर को काउंसलिंग के लिए हरिश्चंद्र महाविद्यालय में जाना है। अब दोस्तों ध्यान देंगे, जो हमारे हरिश्चंद्र महाविद्यालय के छात्र हैं जो HCPG में ऑलरेडी पढ़ रहे हैं, ठीक है, जिनका, जिन्होंने भी B A B S C B com किया है और वहीं से एलएलबी करना चाहते हैं, तो देखिए उनके लिए अलग से एक कट ऑफ जारी हुई। यहाँ पे क्या कहा गया है कि समान श्रेणी हरिश्चंद्र महाविद्यालय के छात्र छात्राओं के लिए, ध्यान दीजिएगा, यानी कि ये सभी छात्र छात्राओं के लिए है जो हरिश्चंद्र महाविद्यालय से B A B S C B com कर चुके हैं। ठीक, यानी क्या समान श्रेणी, समान वर्ग, पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति एवं जनजाति के सभी पुरुष एवं महिला अभ्यर्थी। ठीक, चलिए तो यहाँ पे क्या लिखा है कि मुख्य सूची यानी कि मेरिट जो लिस्ट होती है मेन, अगर आपका sixty three plus three plus marks है, यानी कि अगर आपका तिरसठ प्लस मार्क्स है और अगर आप हरिश्चंद्र महाविद्यालय के ऑलरेडी छात्र हैं, ठीक है, अगर आपने वहाँ से किया है ग्रेजुएशन, तो आपका अगर 63 प्लस मार्क्स भी है तो आप लोग काउंसलिंग के लिए हरिश्चंद्र महाविद्यालय में 19 अक्टूबर को जाएंगे। ठीक, उसके बाद यहाँ पे क्या लिखा है कि प्रतिष्ठा, प्रथम प्रतिष्ठा सूची, यानी कि अगर आपका 58 प्लस मार्क्स है या फिर अगर आपका देखें तो यानी कि 56 प्लस मार्क्स भी है ना। देखिए यहाँ पे प्रथम प्रतिष्ठा सूची और द्वितीय प्रतिष्ठा सूची यानी कि जो फर्स्ट वेटिंग और सेकंड वेटिंग जो लिस्ट है उसमें अगर आपका 68 या 56 मार्क्स तक मिनिमम गया है तो आप काउंसलिंग के लिए 19 अक्टूबर को जाएंगे। ध्यान दीजिएगा ये हरिश्चंद्र महाविद्यालय के छात्रों के लिए, यानी कि जो लोग ऑलरेडी HCPG से B A B S C B com कोई भी ग्रेजुएशन का कोर्स कर चुके हैं तो उनको कुछ ना कुछ मेरिट, मतलब कि कुछ ना कुछ उनको वेटेज मिलता है, तो उनके लिए है। ठीक, चलिए उसके बाद यहाँ पे क्या लिखा है, समान श्रेणी 20% आरक्षित सीट अन्य महाविद्यालयों के महिलाओं के लिए, यानी कि ये अलग से सूची है केवल महिलाओं के लिए। देखिए कुछ होता है इसमें ये है कि अलग-अलग जो है होती है इसमें चीज़ें, अलग-अलग मेरिट सूची आती है और हरिश्चंद्र महाविद्यालय के हर एक कोर्स में 20% महिलाओं के लिए छूट रहता है। ठीक है, तो जो यहाँ पे बताया गया है कि अगर आप केवल देखिए ये केवल महिलाओं के लिए है, अगर आप गर्ल्स हैं, अगर आप समान श्रेणी से हैं, यानी कि अगर आप जनरल से O B C, S C और एस टी से हैं, ठीक है, तो सबके लिए है। तो यहाँ पे 19 अक्टूबर को ही काउंसलिंग है, लेकिन इसमें first waiting list, second waiting list और यह है मेरिट लिस्ट जारी किया गया है। तो इसका देखिए पूरा इसका जो मतलब समझने का है कि अगर आपका सिक्सटी प्लस वन मार्क्स है ना, यानी कि इकसठ प्लस मार्क्स है, इकसठ प्लस, तो आप लोग हरिश्चंद्र महाविद्यालय में काउंसलिंग के लिए 19 अक्टूबर को जाएंगे। ध्यान दीजिएगा, फिर से मेरी बात आप समझ लीजिए कि ये केवल महिलाओं के लिए, महिलाओं का मतलब क्या होता है, केवल गर्ल्स, यानी कि अगर आप लेडीज़ हैं, अगर आपने हरिश्चंद्र महाविद्यालय में एलएलबी का एंट्रेंस एग्जाम दिया था तो ये केवल, क्योंकि 20% सीटें जो रहती हैं वो हरिश्चंद्र महाविद्यालय में महिलाओं के लिए रिजर्व रहती हैं। ठीक है, तो अगर आपका पूरा, अगर इसको आप देखेंगे, ग्राफ को समझेंगे, अगर आपका सिक्सटी प्लस वन मार्क्स है तो आप लोग उन्नीस अक्टूबर को काउंसलिंग के लिए हरिश्चंद्र महाविद्यालय में जाएंगी सुबह दस बजे। चलिए उसके बाद देखिए जो भी हमारी ऐसी महिलाएं हैं जो हरिश्चंद्र महाविद्यालय से ऑलरेडी यूजी का कोर्स कर ली हैं, यानी कि मेरे कहने का मतलब यह है कि अगर आप जो है जनरल हैं, ओबीसी हैं, एससी एसटी हैं, अगर आपने हरिश्चंद्र महाविद्यालय से अगर आपने बीए किया है, बीकॉम किया, बीएससी किया, यानी कि अगर आपने ग्रेजुएशन का कोई भी कोर्स कर लिया है तो आपके थोड़ी सी कटअप कम जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे मुख्य सूची जो मेरिट सूची है वहाँ पे संतावन नंबर, चौवन नंबर, इक्यावन और उनसठ, और अगर आप देखेंगे तो बयालीस नंबर तक गया है। ध्यान दीजिएगा ये किसके लिए है, फिर से मेरी बात समझिएगा, ये उनके लिए है जो हरिश्चंद्र महाविद्यालय से ऑलरेडी जो है कुछ ना कुछ कोर्स कर चुकी है, यानी कि ग्रेजुएशन। ठीक है, तो मिनिमम कट ऑफ कितना गया है 42, लेकिन अलग अलग कैटेगरी का गया है, यहाँ पर ध्यान देंगे आप लोग। तो ईडब्ल्यूएस के लिए गया है ये फर्स्ट जो है ये 51 है, सेकंड 42 है और मुख्य सूची ईडब्ल्यूएस के लिए 59 गया है, ठीक है। तो मेरी यहाँ पे मेरा बात जो है समझाने का ये है कि अगर आपका 42 प्लस मार्क्स है, 42 प्लस मार्क्स है, अगर आप जनरल हैं, ओबीसी हैं, एससी एसटी हैं, तो आप सबको जाना है। ध्यान देंगे एक चीज़ यहाँ पे और भी है कि जो जनरल ओबीसी एससी एसटी के छात्र होंगे तो यहाँ पे 51 नंबर तक ही बुलाया गया, ठीक है। इसको समझिएगा ध्यान से आप लोग कि अगर आप जनरल ओबीसी एससी एसटी से बिलोंग करते हैं तो 51 नंबर तक ही कट ऑफ गया है, ठीक है। लेकिन अगर आप ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं तो 42 नंबर तक यहाँ पे कट ऑफ आपका गया है, ठीक है। तो अगर आपका 42 नंबर मिनिमम मार्क्स है तो आपको भी 20 अक्टूबर को हरिश्चंद्र महाविद्यालय में काउंसलिंग के लिए जाना है। ध्यान दीजिएगा ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट्स को केवल 20 अक्टूबर को ही बुलाया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। और ये किसके लिए है, हरिश्चंद्र से जो भी महिलाएं पढ़ी हैं, यहाँ पे ध्यान देंगे आप लोग तो लिखा हुआ है समान श्रेणी 20% आरक्षित हरिश्चंद्र महाविद्यालय के महिलाओं के लिए, यानी कि सारा ये जो कट ऑफ निकला है ये सारी हमारी जो लेडीज़ हैं, आपने अगर हरिश्चंद्र महाविद्यालय में एंट्रेंस एग्जाम दिया था एलएलबी का तो आपके लिए, ठीक है। तो यहाँ पे ईडब्ल्यूएस की कैटेगरी अलग है, इसको लेकर के आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। तो बस मेरा यहाँ पे कहना ये है कि अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करती हैं और अगर आपका 42 प्लस मार्क्स है तो आपको हरिश्चंद्र महाविद्यालय में 20 अक्टूबर को काउंसलिंग के लिए जाना है, ठीक। साथ ही साथ ये अलग अलग कैटेगरी की और भी है, यानी कि जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, इनमें आपका मिनिमम 51 नंबर तक जो है गया है। चलिए आगे भी हम एक दो और डेट्स उसको देख लेते हैं। ध्यान देंगे आप लोग, जब भी आपकी काउंसलिंग की जो डेट है वो तो अलग अलग है, लेकिन जो टाइमिंग है वो आपका 10 से साढ़े तीन बजे के बीच है, ठीक। हालांकि अभी हम इस वीडियो के आखिर में डिस्कस करेंगे कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, तो वीडियो को ध्यानपूर्वक पूरा ज़रूर देखिएगा। यहाँ पे आगे क्या लिखा है कि अनुसूचित जाति एवं जनजाति, इसका मतलब एस सी एस टी की बात की जा रही है, अन्य महिलाओं अन्य महाविद्यालयों के छात्र छात्राओं के लिए, यानी कि अगर आप आउटसाइडर हैं हरिश्चंद्र महाविद्यालय से तो आपके लिए है, ठीक। यहाँ पे एक चीज़ आपको और समझना है जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे जो है लिखा है अनुसूचित जाति, यानी कि ये एस सी एस टी होता है, इसको लेकर आप लोग परेशान ना हो। और अगर आप हरिश्चंद्र महाविद्यालय में नहीं पढ़ी है, मतलब कहीं आउटसाइडर हैं, तो ये आपके लिए कट ऑफ यहाँ पे दिखाया गया है। इसी काउंसलिंग 20 अक्टूबर को है और यहाँ पे जो मिनिमम दिखाया गया मार्क्स वो 49 दिखाया गया, यानी कि उनचास नंबर। अगर आपका उनचास नंबर प्लस नंबर है, यानी कि फिफ्टी फोर्टी नाइन प्लस मार्क्स है, देन आपको 20 अक्टूबर को हरिश्चंद्र महाविद्यालय में काउंसलिंग के लिए जाना है, ठीक। चलिए यहाँ पे ध्यान देंगे, ये छात्र छात्राओं यानी कि दोनों के लिए है। चलिए अगला देख लेते हैं हम लोग। यहाँ पे अगला जो है ये कि अनुसूचित जाति एवं जनजाति, यानी कि फिर से एस सी एस टी की बात की जा रही है, लेकिन यहाँ पे ये केवल उसके लिए है जो हरिश्चंद्र महाविद्यालय से जिसने भी ग्रेजुएशन किया है, ठीक है। तो ये हरिश्चंद्र महाविद्यालय के छात्र छात्राओं के लिए है। अगर आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं, अगर आपकी कैटेगरी एस सी एस टी है, और अगर आप हरिश्चंद्र महाविद्यालय के छात्र रह चुके हैं या फिर वहाँ से आप पढ़ रहे हैं, अगर आपने अप्लाई किया था, तो ये कट ऑफ आपके लिए निकाला गया है। चूँकि हमने आपको पहले ही बताया था कि जो छात्र एस सी पी जी से पढ़ते हैं उनको बहुत अच्छा वेटेज मिलता है, उनका नंबर कम भी रहता है, तो उनको एडमिशन मिल जाता है। और आप इसको देख भी सकते हैं। यहाँ पे क्या लिखा है, मुख्य सूची यानी कि जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट है उसमें 46 गया है, सेकंड में आपका फर्स्ट सेकंड अगर पूरा देखेंगे तो कहने का बस मेरा मतलब ये है कि अगर आपका 39 प्लस मार्क्स है ना, यानी कि उनतालीस प्लस, तो आपको 20 अक्टूबर को हरिश्चंद्र महाविद्यालय में काउंसलिंग के जाना है। ध्यान दीजिएगा, ये किसके लिए है? एस सी एस टी के लिए है, और वो भी अगर आप हरिश्चंद्र महाविद्यालय के छात्र हैं तब, ठीक है। यानी कि अगर आपका 39 प्लस मार्क्स है देन आपको जाना है 20 अक्टूबर को काउंसलिंग के लिए हरिश्चंद्र महाविद्यालय में सुबह 10 बजे। उसके बाद यहाँ पे एक और कैटेगरी की निकाली गई है जो फिर से है कि अन्य जाति यानी सॉरी अनुसूचित जाति एवं जनजाति, यानी कि फिर से एस सी की बात की जा रही है, लेकिन 20% आरक्षित महिला सीट के लिए, यानी कि ये इस किसके लिए है? केवल महिलाओं के लिए, यानी कि जो भी हमारी गर्ल्स हैं जिन्होंने हरिश्चंद्र महाविद्यालय में एल एल बी का एंट्रेंस एग्जाम दिया था, और अगर आप अन्य महाविद्यालय से हैं, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर साफ साफ लिखा है अन्य महाविद्यालय, ठीक है। अगर आप हरिश्चंद्र महाविद्यालय से आउटसाइडर हैं, अगर आपने हरिश्चंद्र महाविद्यालय में पढ़ाई नहीं की है, तब ये कट ऑफ आपके लिए है, और आपके लिए मिनिमम कट ऑफ 37 निकाला गया, यानी कि अगर आपका 37 प्लस मार्क्स है देन आपको 20 अक्टूबर को काउंसलिंग के लिए हरिश्चंद्र महाविद्यालय में जाना है, ठीक। फिर से काउंसलिंग की जो डेट है इसको समझ लीजिए आप लोग, ये भी अनुसूचित जाति एवं जनजाति के लिए है, लेकिन ये 20% सीट जो है केवल महिलाओं के लिए है, वो भी हरिश्चंद्र महाविद्यालय में जो लोग पढ़ पढ़ चुके हैं, ठीक। चलिए यहाँ पे बीस प्रतिशत, बीस तारीख को काउंसलिंग है अक्टूबर को, और इसमें फर्स्ट जो सूची है और अगर मुख्य सूची हम देखें या फिर वेटिंग सूची देखें तो बस कहने का मतलब ये कि अगर आपका 27 प्लस मार्क्स है देन आपको 20 अक्टूबर को काउंसलिंग के लिए जाना है। यहाँ पे एक नोट करके पॉइंट लिखा हुआ जो आपको समझना जरूरी है। यहाँ क्या लिखा है कि अनुसूचित जाति के समस्त छात्र छात्राओं दिनांक 20 अक्टूबर को उपस्थित होकर अपना प्रवेश मेरिट के क्रम में सुनिश्चित करेंगे, यानी कि जितने भी हमारे एस सी एस टी के छात्र हैं आप सबको 20 अक्टूबर को काउंसलिंग के लिए जाना है, और वहाँ पे वरीयता क्रम में जैसे सीट रहेगी, जितना सीट बचा रहेगा उसके हिसाब से आपको एडमिशन दिया जाएगा, ठीक। एक सूची और भी है जो एक हमारे और भी जो कैंडिडेट्स हैं, यहाँ पे क्या लिखा है, अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि ओबीसी के छात्रों के लिए सूची है। तो ध्यान देंगे आप लोग, ओबीसी के जितने भी हमारे कैंडिडेट्स हैं, अगर आप की कैटेगरी ओबीसी है तो यहाँ पे अन्य महाविद्यालयों के छात्र छात्राओं यानी कि दोनों के लिए है, यानी कि जो भी हमारे गर्ल्स बॉयज़ हैं दोनों के लिए है। और हाँ, अगर आप आउटसाइडर हैं देन मतलब कि मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर आप हरिश्चंद्र महाविद्यालय में नहीं पढ़े हैं तब ये आपके लिए कट ऑफ निकाली गई है। हाँ, इसमें मिनिमम कट ऑफ कितना गया है, 64 गया है, ठीक है। यानी कि अगर आपका जो है चौंसठ प्लस मार्क्स है तो आपको 21 अक्टूबर को काउंसलिंग के लिए जाना है। और क्यों और किसको जाना है, जो लोग हमारे ओबीसी के हैं, ध्यान दीजिएगा अन्य पिछड़ा वर्ग का मतलब ओबीसी होता है। चलिए अगला देखिए, ये भी अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए है, लेकिन ये किसके लिए है, जो लोग हरिश्चंद्र महाविद्यालय में जो लोग पढ़ चुके हैं, ठीक। यहाँ पे जो मुख्य सूची है उसमें फर्स्ट एंड सेकंड जो है मुख्य सूची है, तो आप देखेंगे तो यहाँ पे चौवन प्लस मार्क्स है, ठीक है। यानी कि अगर आपका जो है 54 प्लस मार्क्स है तो आप लोग भी 21 अक्टूबर को सुबह 10 बजे काउंसलिंग के लिए हरिश्चंद्र महाविद्यालय में आप सबको जाना है। ध्यान देंगे ये हरिश्चंद्र महाविद्यालय के छात्रों के लिए ये लिस्ट है और किन के लिए, छात्र छात्राओं दोनों के लिए है। चलिए अब फिर से अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए है, लेकिन ये अन्य महिलाओं के, अन्य जो है महाविद्यालयों के महिलाओं के लिए है, यानी कि अगर आप हरिश्चंद्र महाविद्यालय के छात्र नहीं हैं तब आपके लिए है, ठीक। हाँ, ध्यान दीजिएगा ये केवल महिलाओं के लिए यानी कि केवल गर्ल्स के लिए है, चूँकि मैंने आपको पहले ही बताया था कि 20% जो सीट रहता है वो महिलाओं के लिए जो है पूरी तरह से बुक रहता है, हर जगह हरिश्चंद्र महाविद्यालय के हर एक कोर्स में रहता है। चलिए 21 अक्टूबर को काउंसलिंग है जी, और आपका जो गया है कट ऑफ वो 57 गया है मिनिमम। अगर आपका 57 प्लस मार्क्स है, सत्तावन प्लस मार्क्स है, तो आपको 21 अक्टूबर को काउंसलिंग के लिए हरिश्चंद्र महाविद्यालय में जाना है, ठीक। चलिए एक और लिस्ट है, ये भी अन्य पिछड़ा वर्ग के जो है कैंडिडेट्स के लिए यानी कि ओबीसी के लिए है, लेकिन इसमें कहा क्या गया है कि 20% आरक्षित सीट जो है हरिश्चंद्र महाविद्यालय की महिलाओं के लिए, यानी कि अगर आप हरिश्चंद्र महाविद्यालय में पढ़ चुकी हैं, ठीक है, अगर आपने वहाँ से यूजी पीजी कुछ भी कर लिया है तो आपको यहाँ पे 20% का जो है यहाँ पे वेटेज मिलता है। तो 21 अक्टूबर को काउंसलिंग है और इसमें भी 47 प्लस मार्क्स अगर आपका है तो आप काउंसलिंग के लिए हरिश्चंद्र महाविद्यालय में 21 अक्टूबर को जाएंगे। चलिए इसके बाद जहाँ तक हमें उम्मीद है कि हमने आपको सारी बातें बता दी हैं। अब हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि आपको काउंसलिंग के समय कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, जो कि ये सबसे इंपॉर्टेंट है और आपको इसको ध्यान से समझना है। यहाँ पे क्या लिखा है कि विधि, विधि भाग एक के प्रवेशार्थियों को सूचित किया जाता है कि प्रवेश कार्य दिनांक 19, 20 व 21 अक्टूबर 2022 को होना है। वरीयता सूची एवं विस्तृत कार्यक्रम महाविद्यालय की वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है। चलिए आप इसको ध्यान दीजिएगा, जितने भी डॉक्यूमेंट्स मैं बताऊंगा उन सबके आप फोटोकॉपी लेके जाएंगे और दो फोटोकॉपी, जितने भी डॉक्यूमेंट्स मैं आपको बताऊंगा आगे, जितने भी ये दस, दस बारह लिखे हैं, इन सबके दो फोटोकॉपी आपके पास होने चाहिए जब आप काउंसलिंग के लिए जाएंगे। यहाँ क्या लिखा है, प्रवेश पत्र यानी कि जो भी आपका आईडी का, सॉरी एडमिट कार्ड था, एडमिट कार्ड लेके जाएंगे। उसके बाद आवेदन पत्र की डाउनलोड दो प्रति, यानी कि जब भी आपने हरिश्चंद्र महाविद्यालय में एलएलबी के लिए एंट्रेंस के लिए अप्लाई किया था उसका फॉर्म का जो आपका प्रिंट आउट होगा उसको लेके जाना है। हाई स्कूल इंटर यानी कि टेन ट्वेल्थ की मार्कशीट लेके जानी है और स्नातक समकक्ष परीक्षा अंक, यानी कि अगर आपने स्नातक किया है, यूजी किया है तो आप यूजी का लेके जाएंगे, और अगर पीजी भी किया है तो पीजी का भी आप लोग साथ में ले लेंगे, लेकिन यूजी ही मान्य होता है क्योंकि यूजी के बाद ही पीजी डिग्री आपकी एलएलबी है। तो आप लोग स्नातक यानी कि अगर आपने बीए बीएससी बीकॉम जो कुछ भी किया है आप उसका डिग्री लेके जाएंगे, मतलब कि आप उसका अंक पर अंक प्रमाण पत्र का मतलब रिजल्ट होता है और प्रमाण पत्र मिला है तो ठीक है, यानी कि उसको सर्टिफिकेट बोलते हैं, अगर मिला है तो ठीक, नहीं मिला है तभी भी आपका केवल मार्कशीट से भी काम चल जाएगा, ठीक। उसके बाद यहाँ पे लिखा है एन, एंटी रैगिंग का महाविद्यालय की वेबसाइट पे उपलब्ध है। तो देखिए अंडरटेकिंग के बारे में हमने ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है और अंडरटेकिंग का फॉर्म कैसे आपको डाउनलोड करना है, कैसे फिल करना है, उसमें क्या-क्या चीज़ें डल-, डालनी है और क्या-क्या फिल करनी है, ऑलरेडी हमने बना दिया, बता दिया है आपको। और इस वीडियो का लिंक हम आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से आप उस वीडियो को देख करके आप जान सकते हैं कि अंडरटेकिंग का फॉर्म कैसे डाउनलोड करना है और कैसे आप उसको, कैसे आपको उसको फिल करना है, ठीक है। तो इसके लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाइएगा, वहाँ पर हमने एक वीडियो का लिंक दे रखा है, उस लिंक को आप टच करेंगे तो वीडियो खुल जाएगा। उस वीडियो में आपको बताया गया है कि आप अंडरटेकिंग का फॉर्म कैसे फिल करेंगे और कहां से डाउनलोड करेंगे, ठीक है। पूरा डिटेल वीडियो है, उसको आप जरूर देखिएगा। उसके साथ ही साथ जाति प्रमाण पत्र की मूल, मूल प्रति, देखिए इसका मतलब ये है कि सबसे पहले तो आप जान लीजिए कि जनरल कैटेगरी के छात्रों को कोई भी जाति प्रमाण पत्र नहीं देना पड़ता है। अगर आप ओबीसी हैं, एससी एसटी हैं, तब आपको आपका कास्ट सर्टिफिकेट लेके जाना है। इसमें एक बात और बताई गई है कि दो हज़ार के पूर्व का आपका नहीं होना चाहिए, यानी कि अगर आपका 2019 के पहले का सर्टिफिकेट है तो वो मान्य नहीं होगा, 2019 के बाद का है तब वो मान्य होगा। हाँ, एक बात और है, जो हमारे ई डब्ल्यू एस के सर्टिफिकेट के कैंडिडेट्स हैं, अगर आपका ई डब्ल्यू एस है तो आपका भी ई डब्ल्यू एस लेटेस्ट होना चाहिए 1 अप्रैल के बाद, 1 अप्रैल 2022 के बाद का, ठीक है, क्योंकि वो लेटेस्ट लग, लगता है और हर साल रिन्यूअल होता है, ठीक है। ध्यान देंगे, फिर से मेरी बात समझिएगा, ओबीसी के जितने भी छात्र हैं एस सी एस टी के, अगर आपका कास्ट सर्टिफिकेट 2019 के पहले का है तो मान्य नहीं होगा, वैलिड नहीं होगा, अगर उसके बाद का है तो मान्य होगा, ठीक। उसके बाद ई डब्ल्यू एस की मैं बात करूँ तो अगर 1 अप्रैल के बाद का सर्टिफिकेट है तभी आपका चलेगा, पहले का है तो नहीं चलेगा, तो आप इसको जल्द से जल्द अप्लाई करके बनवा लीजिए। उसके बाद यहाँ पे चरित्र प्रमाण पत्र का मतलब होता है आपका करेक्टर सर्टिफिकेट, जो कि उसकी मूल, मूल प्रति का मतलब होता है कि हार्ड कॉपी, जो मेन कॉपी होती है। उसके बाद दो रंगीन आपके फोटोग्राफ्स चाहिए, यानी कि आपको दो पासपोर्ट साइज फोटो लेके जाना है। उसके बाद यहाँ पर नोट करके जो है एक विशेष बात लिखी हुई है जो आप सबको जानना ज़रूरी है कि निर्धारित शैक्षिक शुल्क जो है प्रवेश के बाद ऑनलाइन जमा करना होगा, यानी कि जब आप ऑफलाइन काउंसलिंग करा लेंगे हरिश्चंद्र महाविद्यालय में तो आपके मोबाइल पे एक लिंक जाएगा, आपको उस लिंक पर टच करेंगे तो आप अपना ऑनलाइन फीस पेमेंट करेंगे और जैसे आप फीस पेमेंट कर लेंगे उसके बाद एक आपको रिसिप्ट मिलेगा, उस रिसिप्ट को आप लोग डाउनलोड कर लेंगे और उसका प्रिंट आउट ले आकर के आप महा हरिश्चंद्र महाविद्यालय में लेके जाएंगे, तो उसके बाद आपका आईडी कार्ड वगैरह जनरेट होगा, ठीक है। तो I hope दोस्तों कि सारी बातें मैंने आपको एक एक करके बता दी हैं। इसके बाद भी कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं, ठीक है। Thank you.